नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है Bhai Sahab Yeh Wala Bhi Purana Ho Jayega। इंटरेस्टिंग टॉपिक है, एंड तक देखना, लोगों से शेयर करना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, यूट्यूब के एल्गोरिदम में हेल्प होती है, क्रिएटर को मोराल बढ़ता है। आज के दिन नई प्रॉपर्टीज़ बहुत आ रही हैं, लॉन्च हो रही हैं, उनके रेट्स भी आपको पता है बहुत ज़्यादा निकल कर आ रहे हैं एंड सब लोग उनके गुणगान भी करते हैं, ले लो, ये ले लो, ऐसे ले लो। तो इसमें जो पुराना ग्राहक है जिसने पहले प्रॉपर्टियां ले रखी हैं, वो अपनी जब बेचने के लिए जाता है तो उसकी बेचने में दिक्कत आ रही है। एक सेंस ऑफ फ्रस्ट्रेशन है उसको, जिसने ख़रीदा था पहले उसके रेट ऊपर जा चुके थे, अब वो नीचे आ चुके हैं और उस नीचे पे भी नहीं बिक रही। तो इनके मुंह से ही निकलता है भाई साहब ये वाला भी तो पुराना हो जाएगा। तो वही टॉपिक है आज का, इंटरेस्टिंग टॉपिक है। प्लीज़ इस टॉपिक को अगर पसंद कर लिया आपने तो इसी पॉइंट पे आप लाइक कर दीजिए। किसी भी सेक्टर में जब भी टेक्नोलॉजिकल बड़ा शिफ्ट या चेंज आता है तो उसमें वो हमेशा हमेशा के लिए गेम चेंज हो जाता है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में, रेजिडेंशियल रियल एस्टेट में, इंडिया में माइवन कंस्ट्रक्शन आ चुकी है, जो एक टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन है। इस पे बहुत वीडियोस मेरी चैनल पे पहले बने हुए हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप लोग देख लेना। Mivan construction is a new technology, उसमें उसकी लाइफ सौ सवा सौ साल हो जाती है। पुराने जितने लाल ईंट वाले जो बने हुए हैं इनकी लाइफ तीस पैंतीस चालीस साल है। बहुत घटिया बना है तो तीस है, बहुत बढ़िया बना था तो पैंतीस चालीस है। लेकिन बाईस से पच्चीस साल की जब इनकी उम्र हो जाती है तो ये ऐसे काली पीली टैक्सी लगने लग जाते हैं कि कोई नया आदमी वहाँ ख़रीदना नहीं चाहता। ओरिजिनल जिसने ख़रीद लिया है वो अपना रेंट खा रहा है। जिसने दस लाख रुपए की चीज़ ली थी, बारह लाख की ली थी बीस पच्चीस साल पहले, उसको तो रेंट ही तीस पैंतीस आ रहा है, वो तो आराम से बैठा है। लेकिन जिनने थोड़ा लेट लिया है उनको थोड़ा सा कष्ट आ रहा है अभी, क्योंकि अब उनको भी लग रहा है कि ये नए वाले ले लेते लेकिन उनके ये वाले बिक नहीं रहे। क्लासिक एग्जांपल आपको बताता हूँ, छप्पन सेक्टर हुड्डा का जो गुड़गांव में, उनकी सोसाइटीज़ का, वहाँ पे जितने भी ये विहार करके हैं सोसाइटीज़ अलग-अलग करके, आपको पता है कितनी सोसाइटीज़ हैं वहाँ, वहाँ जिन फ्लैटों के रेट 1.7 सीआर कभी टच कर गए थे डीमोनेटाइजेशन से पहले वाले टाइम पे, वो अब 1.2 के हो रखे हैं। और अब जिनने वो रेट डेढ़ और 1.6, 1.7 सुन लिए थे, उनसे 1.2 पे बेचा नहीं जाता, और बेचना जब निकालते हैं तो 1.2 पे भी नहीं बिक रहा। कमेंट सेक्शन में लिखना अगर आप इसे आइडेंटिफाई करते हैं तो आईडी लिख देना कि हाँ ये हो रहा है, मेरे रिश्तेदार का हो रहा है, मेरे साथ हो रहा है, क्योंकि यहाँ मैं रियल डेटा के साथ ही कोई वीडियो बनाना चाह रहा हूँ। तो अब उसमें जगह लोकेशन अगर देखो तो छप्पन सेक्टर बल्ले बल्ले लोकेशन है, बिल्कुल गोल्फ कोर्स इधर है, सारी एम्यूनिटी सब कुछ बहुत ही अच्छी जगह है। लेकिन वहाँ पे अब वो रियल एस्टेट स्टैग्नेट कर रही है। तो ये जो क्राउड है इनके मुंह से निकल रहा है कि एक दिन इनका भी आएगा। जी वो तो it is like Dilip Kumar, फिर राजेश खन्ना, फिर अमिताभ बच्चन एंड फिर वो आगे आगे जो स्टार्स बनते गए, तो वो तो वो वाली स्टोरी फॉलो होती है। लेकिन ये माइवन में लाइफ ज़्यादा है, प्लास्टर नहीं छूटेगा क्योंकि प्लास्टर है ही नहीं, पेंट उतरेगा नहीं क्योंकि प्लास्टर नहीं उतरेगा, अनपुट्टी नहीं उतरेगी। तो जब ये मार्केट डिस्कवर करेगा कि यार ये तो बहुत साफ़ सुथरा चिकना रहता है 10-15 साल बाद भी, तो इनकी वैल्यूएशंस और बढ़ेंगी। ऑलरेडी बढ़ी हुई हैं मार्केट में, आप देख लो कि क्या रेट्स हो रखे हैं। दैट इज़ वन. दूसरा, अब मैं आपको टेक अवेज और एडवाइस देने वाला हूँ कि अगर आप ऐसे हैं तो आपको क्या करना है। अगर आपका गोल्फ कोर्स रोड के ऊपर कोई प्रॉपर्टी आपने ली हुई है और उसके रेट भी एक बीस लग रहे हैं, जबकि वहाँ पे प्रॉपर्टी पाँच पाँच छः छः सात सात सी आर की भी हैं, लेकिन आपके rate C G H S society है, आप मत बेचो। लोकेशन बहुत ग्रेट है, दोबारा लोकेशन आ नहीं सकती। तो जब आप ग्रेट लोकेशन पे, and it is it is true for every property across India, तो ये वीडियो रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रहा मैं सिर्फ गुड़गांव के लिए, ये आपका दिल्ली के लिए भी एप्लीकेबल है अगर ये चीज़, हालांकि वहाँ छोटे बिल्डर फ्लोर टाइप सिस्टम होता है। अगर location is too great and वो हर शहर की एक ग्रेट लोकेशंस थोड़ी होती हैं एंड सबको पता होती हैं, तो रहो उसमें, ठीक है। मे बी फ्रेश ना खरीदो, लेकिन अपना पकड़ के रखो, क्योंकि लोकेशन नहीं ला पाओगे। किसी दिन भी रीडेवलपमेंट में जाएगी वो सोसाइटी, और वहाँ जब भी कोई फ्लैट आएगा तो वो आपको 3 से 4 सी आर वाली चीज़ निकल कर मिल जाएगी। हाँ, उसमें 10 साल लगेंगे आपके, तो वो जो 1.2 पे निकल जाओगे आप, वो आपका 3-4 सी आर हो सकता है मे बी 10-15 साल बाद। तो ये आपकी एक क्लियर मैंने आपको बात बताई। दूसरी चीज़, अगर आप न्यू गुड़गांव में पुराने में फंसे हुए और प्लास्टर निकल रहा है, हम सोसाइटी के नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन वहाँ से आप निकल जाओ, क्योंकि वो उतनी ग्रेट लोकेशन नहीं है, वहाँ सप्लाई फ्रेश नहीं आ रही है, माइवन के साथ आ रही है, अच्छी आ रही है तो, और उसी रेटों पे आ रही है। और वहाँ आपने लिया था बाईस सौ रुपये, तेईस सौ रुपये स्क्वायर फीट, उन्नीस सौ, अठारह सौ रुपये स्क्वायर फीट, अब वो साढ़े चार हज़ार रुपये स्क्वायर फीट अब भी निकल जा रहा है, फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ भी निकल जा रहा है, किस केस में बावन सौ तक भी निकल जा रहा है। तो वो आप डिपेंडिंग ऑन कौन सी सोसाइटी है, वहाँ से आप वहाँ से एग्जिट मार सकते हो अगर आप पुराना लेके बैठे हो, और निकल जाएगा। इंडिया में पुरानी चीज़ें भी सब कुछ बिकता है, इंडिया जिस कंट्री में कबाड़ भी बिकता है, पुराने अखबार भी बिकते हैं, you will be able to sell, it is only about the price point. Now तीसरी लोग एरिया आता है जो एक नया उभरता एरिया है, द्वारका एक्सप्रेसवे। अब द्वारका एक्सप्रेसवे पे जाके अभी पुराने वाले मत लो, जो 10 12 14 साल से खड़े हुए हैं और जो कई स्टॉल्ड प्रोजेक्ट थे अभी बनना शुरू हो गए, क्योंकि 10-12 साल से उनकी कोई टेक केयर नहीं हुई थी, वो स्ट्रक्चर खड़ा था, अब कोई आके उसकी लीपापोती मेकअप कर रहा है। तो डोंट बाय दोज प्रोजेक्ट्स. तो नई लोकेशन जो उभरती लोकेशन है जहाँ रॉकेट लगना है वो वाला मत करो। अब इसके अंदर कुछ साइजेस और वो चीज़ें हैं वो मैं अलग वीडियो में बताऊंगा कि उसमें महिलाएं और बाकी लोग आके आपकी जो वाइफ्स हैं, घर के बाकी बड़े बुजुर्ग हैं, वो डिसीजन मेकिंग गलत तरफ कैसे ले जाते हैं, वो अलग होगा। तो आज ये था कि पुराना ये वाले नहीं होंगे। आपका लाइफ टाइम, आपके बच्चे का लाइफ टाइम, आपके बच्चे के बच्चे का लाइफ टाइम, उसके बच्चे का लाइफ टाइम निकालने की इनकी क्षमता है।
अच्छी चीज़ बनी हुई बहुत साल रहती है, न्यूयॉर्क में जाके आप चेक कर लो। एंड इनका जो हाइट है और एफ है उसका पूरा जूस निकल रहा है, अब उससे ज़्यादा डेंस नहीं आ पाएगा। तो डेंसिटी में भी बहुत बढ़िया आ रहे हैं, कंस्ट्रक्शन में भी बढ़िया आ रहे हैं, तो इनमें अब कोई तोड़ फोड़ का सीन नहीं होगा। लेकिन जो पुराने वाले हैं उनमें you will have to take this due diligence and ये वाली चीज़ में चिढ़ना नहीं है हमें जस्ट because हमारा पुराना नहीं बिक रहा, because हमारे इमोशन से कुछ नहीं होता इन्वेस्टिंग में। हम ये ऐसे शराब दे दें किसी को या कुछ विश कर लें या ये बोल दें कि अरे ये तो ऐसे कर रहे हैं एक्चुअल में ऐसे ऐसे नहीं होता। जो रियलिटी है लाइफ की वो रियलिटी है। काली पीली टैक्सी एम्बेसडर बहुत जगह है उसमें, लेकिन उसको कोई ख़रीदता नहीं, वो टैक्सी में ही चलती है, ठीक है। तो जब टेक्नोलॉजी का शिफ्ट कभी भी आया है, किसी भी चीज़ में आया है, चाहे वो कार्स के अंदर आया है कि power steering, non power steering, ठीक है, तो लोग पुरानी चीज़ को एकदम ही इग्नोर कर देते हैं। हॉलमार्क, नॉन हॉलमार्क, आपका वो नोकिया मूवमेंट, पहले नोकिया के फ़ोन थे फिर दूसरे वाले आगे, उससे पहले वो कोडैक मूवमेंट कि पहले ऐसे खींचती थी और 36 का रोल होता था और 36 फ़ोटो खींचते थे, अब नहीं यहीं खींचनी, अब कितनी मर्जी खींचो। तो पीपल नेवर गो बैक, वो ही चीज़ चेंज होगी। आपका जो जैसे टीवी था तो टीवी ब्लैक एंड वाइट था, ब्लैक एंड वाइट के बाद वो कलर टीवी आया, कलर सीआरटी वाले आए, फिर वो एलसीडी आया, फिर वो एलईडी आया, अब अभी आगे और आ रहे हैं। तो उसमें जो पुराना वाला बोल सकता है कि एक दिन तू भी पुराना होगा, ठीक है, पर भैया तुम तो पुराने हो चुके हो ना, तुम्हारा तो thank you हो चुका है। तो अब टेक्नोलॉजी जो उसकी तरह है, टीवी की तरह, इलेक्ट्रॉनिक्स की तरह इतनी तेज़ी से नहीं होती कंस्ट्रक्शन में चेंज, क्योंकि माइवन आ चुका है एंड ये वाली कई साल पुरानी टेक्नोलॉजी है, इंडिया में नहीं है। बाहर के कंट्रीज़ में हम जब जाते हैं एंड जनरली हमें चिकना एनवायरनमेंट लगता है, वो क्यों लगता है? क्योंकि प्लास्टर नहीं झड़ रहे होते उनकी बिल्डिंग के, क्योंकि वो इससे बने। तो ये उन वहाँ तो मिड नाइन्टीज़ से चल रही है बाहर के देशों में, इंडिया में ये चार पाँच साल से आई है और अभी इतनी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है ये कि आपकी अफोर्डेबल हाउसिंग भी इससे बन रही है। तो अगर आपकी अफोर्डेबल हाउसिंग के जो स्ट्रक्चर है that will appear much better after five six years compare to these ones, and वहाँ पे वेल्थ डिस्ट्रक्शन होगा और वेल्थ क्रिएशन होगा। तो बी वेरी वेरी क्लियर कि अगर आज आप ज्वेलरी खरीदते हैं तो आप हॉलमार्क की ही खरीदते हैं, क्योंकि नॉन हॉलमार्क की बनती नहीं। क्यों नहीं बनती? क्योंकि कोई खरीदता नहीं, खरीदता नहीं तो बनती नहीं। आज के दिन नॉन पावर स्टीयरिंग की गाड़ी कोई नहीं खरीदता क्योंकि बनती नहीं, बनती क्यों नहीं? क्योंकि कोई खरीदता नहीं, खरीदता। या आप सोच रहे हैं मैं किस पाथ पे आपको लेके जा रहा हूँ कि क्योंकि वो चीज़ बनती नहीं क्योंकि कोई लेता नहीं, लेता नहीं क्योंकि बनती नहीं, वो वाला साइकिल स्टार्ट हो गया है। तो ये वाला साइकिल आप मुझे बताएं, आज के दिन हाई राइजेज में कौन सा बिल्डर है जो नॉन माइवन बना रहा है? मोस्टली सब माइवन ही बना रहे हैं। तो this is the path where we are going. तो ये चीज़ में you should be very very clear in your decision making कि मुझे अब क्या लेना है। Thank you very much.